Hello friends, welcome to Poonam ki Rasoi. और आज हम एक ऐसी चटनी की रेसिपी लेके आए हैं जिसको आप इडली डोसा, दाल चावल, सब्जी रोटी, सब्जी पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ खाएँगे तो ये दाल चावल सब्जी रोटी कम खाएँगे, चटनी ज़्यादा खा जाएँगे। इतनी यमी ये चटनी है तो हो गई ना एकदम परफेक्ट और यमी चटनी। तो चलिए फटाफट से हम चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में डाल देते हैं दो चम्मच तेल और तेल गर्म हो गया है, इसमें चार चम्मच चना दाल डाल देते हैं। दाल को लो टू मीडियम फ्लेम में 80 परसेंट तक कुक कर लेना है और अब हम इसमें डाल देते हैं छह कली लहसुन, आधा इंच का अदरक का टुकड़ा और पाँच लाल मिर्च और आधा मिनट तक इनको भी सेक लेना है। अब हम इसमें चार मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे और फ्लेम को कर देंगे मीडियम, कढ़ाई को ढक देंगे। चलाते हुए हमको टमाटर गलने तक अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए सारे टमाटर टूट रहे हैं, अच्छे से गल गए हैं। तो बस हमको फ्लेम को बंद कर देना है। और अभी सारी चीजें गर्म है तो चटनी हमको अभी नहीं पीसना है, थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। तो हमने ये सारी चीजें एक प्लेट में निकाल के पाँच मिनट के लिए रख दिया है। पाँच मिनट बाद ही ये सारी चीजें ठंडी हो गई हैं। तो अब हमको चटनी पीस लेना है, हमने ले लिया है। अब हम एक जार ले लेते हैं और ये सारी चीजें जार में डाल देंगे। और धनिया भी हमको ऐड करना है तो धनिया आप अपने हिसाब से कम ज्यादा ऐड कर सकते हैं। और ये हमने धनिया डाल दी। इसी के साथ हमने एक चम्मच से थोड़ा कम नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। और इसी के साथ हमने थोड़ी सी इमली डाल दी, वन थर्ड कप पानी डाल के चटनी का एकदम स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लिया। इसी तरीके हमको चटनी पीसनी थी। अब हम चटनी में एक तड़का लगाएँगे। चटनी में आप भी तड़का जरूर लगाएँ और बहुत ज्यादा टेस्टी बनती है चटनी तड़का लगाने के बाद। तो हमने ले लिया एक तड़का पैन, इसमें एक चम्मच तेल डाल के गरम कर लिया। वन फोर्थ चम्मच काली सरसों डाल दी और सरसों अच्छे से चटक गई। गैस को हमने बंद कर दिया और फिर अब डाल देंगे एक लाल मिर्ची तोड़ के और थोड़ी सी करी लीव्स। और ये देखिए हमने चटनी में तड़का लगा दिया, बन गई ना बहुत यमी सी चटनी। अब आप इसको किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी चटनी बनके रेडी हुई है। आप भी ये चटनी जरूर बनाएं, आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी। फिर मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय।